सब्सक्राइब कीजिए ब्रिस एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ग्यान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके ब्रिसब रासी वालों का आज का रासी फल याने की 27 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के वेडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं 27 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है सप्तमी तत पस्चात अस्टमी नक्छत्र है चित्रा पक्छ है सुकल पक्छ और दिन है सोम बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 49 मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के 14 मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है 13 घंटे 35 मिनट 6 सेकेंड का महिना है स्राबन आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 58 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पीएम तक आसुब काल शुरू होता है दोपहर के 3 बज के 37 मिनट पीएम से 4 बज के 31 मिनट पीएम तक राहु काल शुरू होता है 7 बज के 21 मिनट एम से 9 बज के 3 मिनट एम तक दिसासूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज के दिन का पंचांग इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का शुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है तो आप उस लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके स्वास्त के बारे में मित्रों स्वास्त के द्रिश्टी कोण से आपका शमय शामान्य से थौरा सन नीची है आज के दिन आप हमेशा सकारात्मक रहने का प्रयास करें आज के दिन अपने मन में किसी भी विक्ती के लिए जलन, इर्षिया, नफरत ऐसी नकारातमक बातों को नकारातमक सोच को आप अपने मन से दूर रखें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो फिर आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कोन से भी आपका शमय अच्छा नहीं बीतने वाला है आज के दिन पैसे बचाने में आपको मुस्किल का शामना करना पड़ेगा आपके पास जो पैसे है वो पैसे कहीं न खहीं खर्च होने लगेंगे लेकिन अपने खर्चे पर आपको कंट्रोल करना होगा इसके बाद है आपका घर पड़िबार मित्रों पाड़िवारिक जीवन के दृष्टी कौन से भी आपका शमय शामान निसे थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने घर पड़िबार में आप ऐसे मुद्दों पर बहस करने से बचने का प्रयास करें जिस पॉइंट पर बात करने के बाद घर का माहौल खरब हो जाए यानि कि जो भी मुद्दा बिबाद आस्पद हो तो ऐसे मुद्दों को आज के दिन आपको इगनौर करना होगा वैसे अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शम है बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार है आप में से जो भी दरसक अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के शाथ आज के दिन मुलाकात करते हैं तो उन लोगों का प्रे प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी इसके बाद है आपका कामकाज तो आज के दिन अपने कामकाज अपने काड़े छित्र में आप पूरे मिहनत पूरे आस्था और पूरे लगन के शाथ काम करते रहें आपका शमय सांदार हो जाएगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और सांदार होगा तो उपाई बहुत ही जियादा सामानी है आज के दिन आप चाबल या फिर चांदी अपनी माता से लेकर अपने पास रखें अगर आप ऐसा करते हैं इस टोटके को अगर आप आज माते हैं तो आज के दिन आपका शमय सांदर हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है भुरा और सलेटी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगा सेयर कर दें धन्यवाद